और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें कि मोदी सरकार ने एक बड़ा कदम उठाया है। मोदी सरकार ने केंद्रीय कर्मचारियों के ऊपर नकेल कसने के लिए एक नया रेगुलेशन लागू किया है और फटाफट उसकी डिटेल मोदी सरकार ने मांगी है। आप सभी को यह रेगुलेशन कुछ हद तक पसंद आएगा और कुछ हद तक पसंद नहीं भी आएगा। मैं आपको बता दूं कि लगभग 45 सरकारी डिपार्टमेंट जो केंद्र सरकार के अंडर है उनको DoPT ने लेटर लिख दिया है। उसमें स्पष्ट शब्दों में DoPT ने ये बोला है कि जितने भी नॉन परफॉर्मिंग यानी कि जो कम परफॉर्मेंस करने वाले और करप्ट ऑफिसर हैं उनकी लिस्ट भेजिए। इसके अलावा हेल्थ डाटा भी सभी कर्मचारियों के DoPT ने मांगे हैं और उनके हेल्थ की अगर कंडीशन थोड़ी ख़राब है तो उसका काम के ऊपर क्या प्रभाव पड़ रहा है वो डिटेल भी मांगी गई है। कुछ ही दिनों में आपको ये डिटेल्स आपके सामने आ जाएंगी, अपने डिपार्टमेंट में आपको देखने को मिलेंगी, क्योंकि इसकी डेडलाइन दी गई है सिर्फ 13 दिसंबर। 13 दिसंबर तक DoPT के पास सारे के सारे डाटा पहुंच जाएंगे। उसके बाद DoPT का स्पष्ट शब्दों में कहना है कि जितने भी कम परफॉर्मेंस वाले केंद्रीय कर्मचारी हैं उनको हम कंपलसरी रिटायर करना स्टार्ट कर देंगे। हर महीने केंद्रीय कर्मचारियों को कंपलसरी रिटायर किया जाएगा, क्योंकि जो परफॉर्मेंस अच्छी नहीं दे रहे हैं, जिनका बैकग्राउंड, जिनकी लीव हिस्ट्री पीछे जितनी लीव हिस्ट्री है वो भी मांगी गई है। इसके अलावा उनका अप्रेजल कैसा रहा है उसके बेसिस पे उनको हर महीने रिटायर्ड किया जाएगा। आप देख सकते हैं नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट का लगभग 40 से 45 मिनिस्ट्री को ये लेटर लिखा गया है कि जितने भी नॉन परफॉर्मिंग और करप्ट ऑफिसर हैं उनकी लिस्ट अपने पास है वो तुरंत भेज दे। DoPT ने इसके बारे में रिमाइंडर इमीडिएट नाम से ये लेटर भेजा है और इसमें बहुत सारी लगभग हर केंद्र सरकार के डिपार्टमेंट के अंडर जितनी भी बड़ी-बड़ी संख्या में मैन पावर वाली मिनिस्ट्रीज हैं उनको ये लेटर फॉरवर्ड किया है। और इसकी डेडलाइन भी आप देख सकते हैं, 13 दिसंबर डेडलाइन दी गई है, यानी कि 13 दिसंबर तक ये डाटा सभी विभागों की तरफ से DoPT को पहुंच जाने चाहिए। DoPT ने यह भी कहा कि जो रूल्स एंड रेगुलेशन है उनके अंतर्गत ये हम सारी की सारी इन्फॉर्मेशन अपने पास इनपुट्स रख सकते हैं, इसलिए डाटा मांगे गए हैं। सीसीएस पेंशन रूल्स जो हैं, सीसीएस सिविल सर्विसेज रूल जो केंद्रीय कर्मचारियों के ऊपर रूल 48 और एफ आर 56 जे रूल लागू होते हैं, उसके अंतर्गत वो सारे कर्मचारियों का डाटा अपने पास रख सकता है और उसी के अधिकार के अंतर्गत DoPT ने सारे डाटा मांगे हैं। DoPT का कहना है कि यह हमारा अधिकार है कि पब्लिक इंटरेस्ट में हम किसी भी केंद्रीय कर्मचारी को कंपलसरी रिटायर्ड कर सकते हैं। लेटेस्ट कम्युनिकेशन के हिसाब से मैं आपको बता दूं कि DoPT बिल्कुल सख्त हो चुका है और उन अधिकारियों कर्मचारियों के नाम मांगे हैं जो कम परफॉर्म करते हैं या करप्ट हैं और उनको हर महीने कंपलसरी रिटायरमेंट, फोर्स्ड रिटायरमेंट उनको किया जाएगा। कुछ कर्मचारियों को ये बातें अच्छी लग सकती हैं, कुछ को नाराज़गी भी हो सकती है, क्योंकि जो कर्मचारी काम में थोड़ी रुचि कम रखते हैं, जिसके कारण वो काम नहीं कर पाते वो पूरा, तो वो बोझ किसी दूसरे कर्मचारी पर पड़ता है। काम तो आखिरकार होना ही है, चाहे किसी भी विभाग में काम हो, काम को तो कंप्लीट होना ही है, पर जो कर्मचारी अरुचि रखते हैं काम में तो वो दूसरों के लिए बर्डन बनते हैं। तो काफ़ी हद तक तो ये काम DoPT का ठीक भी है। आपका विचार क्या है इसके ऊपर आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। DoPT ने इसके बारे में पहले ही संदेश दे दिया था और पहले ही सभी विभागों को इस बारे में एक बार फिर से चेताया है और पहले भी एक बार चेताया गया है। सरकार क्या क्या इन्फॉर्मेशन चाहती है वो भी मैं इस वीडियो में आपको बता देता हूँ। कर्मचारी ने कितनी बार लीव ली है, उसके ऊपर पेनल्टी कितनी इम्पोज है, यानी कि उसके खिलाफ लीगल एक्शन जो रूल्स एंड रेगुलेशन है डिपार्टमेंट के या सर्विस के, उसने कितनी बार तोड़े हैं वो डिटेल मांगी गई है। इसके अलावा उसकी अप्रेजल रिपोर्ट भी मांगी गई है ताकि वो देख सके कि उसका अपने कैरियर की तरफ क्या रुचि है और उसका फ्यूचर में क्या कैरियर है, उसकी रुचि कितनी है सर्विस के प्रति, वो डिटेल्स मांगी गई है। इसके अलावा हेल्थ कंडीशन एम्प्लॉय की कैसी है और उस हेल्थ कंडीशन का उसके काम करने पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मांगी गई है। और इसके अलावा और कौन-कौन सी बातें हैं जो उस एम्प्लॉय के काम में प्रभाव डाल रही हैं, वो सारी की सारी डिटेल्स भी मांगी गई हैं। सरकार का कहना है कि हम करप्शन के बिल्कुल खिलाफ हैं, इसलिए जितने भी करप्शन के फेस करने वाले कर्मचारी हैं या जितने भी नॉन परफॉर्मिंग कर्मचारी हैं, डेडवुड उनको नाम दिया है, उनको हम जड़ से उखाड़ फेंकेंगे, यानी कि नौकरी से बाहर कर देंगे। आपको पता होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वतंत्रता दिवस के सभी पर जब भाषण दिया था उसमें क्या कहा था कि हमने बहुत सारे कदम उठाए हैं भ्रष्टाचार को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए। आपने पिछले पाँच सालों में देखा होगा कि किस प्रकार से हमने बहुत ज़्यादा मात्रा में उन कर्मचारियों को सर्विस से डिसमिस कर दिया जो परफॉर्म अच्छा नहीं कर रहे थे, यानी कि जो करप्ट थे। इसके अलावा उनका कहना है कि जो भी काम करने के जो सरकारी काम है उसमें अरुचि रखते हैं या सरकार के काम को आगे बढ़ने में बाधा डालते हैं तो हम जल्द ही उनके बैग पैक करने का प्रावधान कर लेंगे। इस प्रकार का वक्तव्य उनका था। आपका इसके बारे में क्या कहना है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जो मोदी सरकार की जो नई पॉलिसी आई है सारी की सारी डिटेल मांगी गई है और उन्होंने स्पष्ट शब्दों में कहा कि हर महीने अब कर्मचारी कंपलसरी रिटायर जाएंगे ही जाएंगे, चाहे आप किसी भी डिपार्टमेंट से हो। आपको जो डिटेल मैंने जो डेप्यूटी ने मांगी है वो डिटेल्स आपके डिपार्टमेंट में जल्द ही मांगी जाएगी, तो आप चेत सचेत हो जाना पहले ही कि ये डिटेल्स आपके डिपार्टमेंट ने नहीं DoPT ने मांगी है और DoPT में जाके इन डिटेल्स का क्या होने वाला है वो भी आपको पता चल जाएगा। फिर एक बार मैं आपको बता दूं, हेल्थ कंडीशन मांगी गई है, अप्रेजल रिपोर्ट मांगी गई है, लीव हिस्ट्री मांगी गई है, इसके अलावा आपका जितना भी बैड रिकॉर्ड है वो मांगा गया है, आपका ऊपर कितने भी लीगल एक्शन हुए हैं वो मांगे गए हैं, सारी की सारी डिटेल्स, और आपकी इंटीग्रिटी, हेल्थ कंडीशन का आपके काम के ऊपर क्या प्रभाव पड़ा वो सारी की सारी डिटेल मांगी गई है, ताकि ऐसे कर्मचारियों की लिस्ट बना सकें जो कंपलसरी रिटायर्ड हर महीने करने ही करने हैं सरकार को। आज की इस वीडियो में इतना ही था, आपको फिर मिलेंगे हम नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।